नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जीव विज्ञान यानी कि Biology के UPPCS 2012 से लेकर के 2019 तक के प्री और मेंस परीक्षा में पूछे गए सभी प्रश्नों को जो है हल कराया जाएगा। यह आपका पार्ट वन है। इसमें UPPCS प्री एग्जाम में पूछे गए 2012 से लेकर के 2019 तक के प्रश्नों को हल कराया जाएगा। इसका सेकेंड पार्ट जो है आपको मिलेगा, जिसमें मेंस में पूछे गए सभी प्रश्नों को हल कराया जाएगा। क्योंकि जो है UPPCS प्री और मेंस के प्रश्नों को यदि मिलाया जाए तो बहुत सारे क्वेश्चन हो जाएंगे, वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, इसलिए आपको दो पार्ट में दिया जा रहा है। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक भी दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है आपका, यह दो हज़ार उन्नीस Uppsc 2019 में जो है पूछा गया प्रश्न है कि मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी एवं बहिःस्रावी दोनों ही प्रकार की ग्रंथि है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अग्नाशय। अग्नाशय जो है यह एक मिश्रित ग्रंथि है जिसमें बहिःस्रावी एवं अंतःस्रावी दोनों ही प्रकार के ऊतक या कोशिकाएं होती हैं। तो आपका जो है सी विकल्प सही हो जाएगा। बहिःस्रावी जो है यह मुख्यतः पाचन में सहायक होता है और अंतःस्रावी जो है यह मुख्यतः रक्त शर्करा को विनियमित करता है। आगे बढ़ते हैं। दूस-, अगला क्वेश्चन है आपका, तुलसी के पौधे का औषधीय महत्व निम्नांकित की उपस्थिति के कारण है। तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यहाँ सही हो जाएगा, फिनॉल एवं फ्लेवोनाइड के कारण। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं कि मानव आहार में पॉलिश किए हुए चावल के उपयोग से निम्नांकित रोग हो जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पॉलिश किए हुए चावल से वेरी बेरी रोग हो जाता है। तो ए ऑप्शन जो है आपका यहाँ सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो आप देख सकते हैं एक तरफ विटामिन दिया गया है, दूसरी तरफ प्रचुर स्रोत, कौन सा सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। तो यहाँ बी विकल्प आप देख सकते हैं कि विटामिन बी टू कार्ड यकृत तेल दिया गया है, ये आपका सुमेलित नहीं है। कार्ड यकृत तेल यह कार्ड मछली के यकृत से उत्पन्न एक आहार पूरक है। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड के अतिरिक्त विटामिन ए एवं विटामिन डी भी उपस्थित होता है। तो यहाँ आपका विटामिन डी होगा ये। तो बी विकल्प जो है सुमेलित है। विटामिन बी सिक्स जो है धान की चोकर या राइस ब्रान में जो है प्रचुर स्रोत है विटामिन बी सिक्स। उसके बाद विटामिन ई का स्रोत जो है गेहूं अंकुर का तेल है। विटामिन के का स्रोत जो है वह अल्फा अल्फा एक प्रकार का जो है यह घास है। तो यहाँ बी ऑप्शन आप देख सकते हैं, विटामिन बी टू का स्रोत जो है कार्ड यकृत तेल नहीं है। विटामिन बी टू को रिबोफ्लेविन या राइबोफ्लेविन के नाम से भी जाना जाता है। यह भोजन से ऊर्जा मुक्त करने में सहायक होता है, जैसे कि अंडे, हरी सब्जी, फलियां, दूध इत्यादि जो है इसके प्रमुख स्रोत हैं विटामिन बी टू, बी टू के।
आगे बढ़ते हैं। अब नीचे दो कथन दिया गया है आपका, जिनमें एक को कथन ए तथा दूसरे को कारण आर कहा गया है। कथन ए दिया गया है कि अधिकांश विटामिन मानव शरीर में संश्लेषित नहीं किए जाते हैं। कारण आर है कि मानव अंग केवल अनिवार्य सूक्ष्म पोषकों का ही संश्लेषण करते हैं। तो आपको जो है बताना है यहाँ कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा कूट के माध्यम से। तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा यहाँ सी विकल्प सही होगा। ए सही है किंतु आर जो है वह गलत है। आप देख सकते हैं यहाँ कि अधिकांश विटामिन मानव शरीर में संश्लेषित नहीं किए जाते हैं, तो ये जो है आपका सही है। अधिकांश विटामिन वह मानव शरीर में संश्लेषित नहीं किए जाते हैं और इसलिए उन्हें पर्याप्त मात्रा में भोजन द्वारा ग्रहण किए जाने की भी आवश्यकता है। और मानव शरीर के द्वारा जो है विटामिन ए और विटामिन बी वन जो कि थायमिन होता है, vitamin B two riboflavin, vitamin B five pantothenic अम्ल जिसको कहा जाता है, vitamin B six pyridoxine, vitamin B seven biotin, vitamin B nine folic अम्ल और विटामिन बी ट्वेल्व जिसको साइनोकोबालामिन कहा जाता है, और विटामिन ई और के संश्लेषित नहीं किए जा सकते हैं। तो आपको जो है विटामिन ए और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, उसके बाद आपका जो है विटामिन ई और के, ये जो है संश्लेषित नहीं किए जाते हैं, इसलिए आपका जो है ए ऑप्शन यहाँ सही है, यानी कि ए कथन सही है। और कारण जो दिया गया है कि मानव अंग केवल अनिवार्य सूक्ष्म पोषकों का ही संश्लेषण करता है, तो ए जो है आपका सही नहीं है, ए आपका गलत है। तो कथन ए सही है, कारण आर वह गलत है, तो इसलिए जो है आपका सी विकल्प यहाँ सही है। अगला क्वेश्चन है, एंजाइमों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? पहला है वे जैव उत्प्रेरक हैं, दूसरा है वे शरीर में उसी स्थान पर अपना कार्य करते हैं जहां वे उत्पादित होते हैं। तो नीचे कूट के माध्यम से बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा यहाँ। तो यहाँ से हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, एक और दो दोनों ही सही हैं। एंजाइमों के संदर्भ में कहा गया है कि वे जैव उत्प्रेरक होते हैं, तो एंजाइम जो है वह जैव उत्प्रेरक होते हैं, सही है। वे शरीर में उसी स्थान पर अपना कार्य करते हैं जहां वे उत्पादित होते हैं, तो दोनों ही सही है, आपका सी विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, माँ का दुग्ध नवजात को लगभग संपूर्ण आहार प्रदान करता है, किंतु इसमें निम्नलिखित का अभाव होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लौह का अभाव होता है। ये विकल्प जो है यहाँ सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस जीव का रक्त सफ़ेद होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तिलचट्टा का रक्त जो है वह सफ़ेद होता है। बी विकल्प सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु किस पौधे की जड़ के साथ संयोजन करते हैं? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, दाल के साथ। ये विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है?
तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी। आप देख सकते हैं रेयान रूपांतरित स्टार्च दिया गया है, तो ये आपका सही नहीं है। रेयान जो है ये विनिर्मित फाइबर है जिसे प्राकृतिक स्रोतों जैसे कि आपके वृक्ष एवं अन्य कृषि उत्पादों से प्राप्त किया जाता है और यह रूपांतरित स्टार्च नहीं है। बाकी जो है आप ऑक्सीटोसिन ये आपका हार्मोन है, एस्पार्टेम क्या है तो एक संश्लेषित मधुरक है और नियोप्रीन जो है यह विशिष्ट रबड़ है। बाकी सभी सुमेलित हैं, डी ऑप्शन आपका सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है आपका डीएनए की द्विकुंडली संरचना किसके द्वारा दी गई थी? तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा आपका बी विकल्प सही हो जाएगा, वाटसन तथा क्रिक ने। जेम्स वाटसन और फ्रांसिस क्रिक ने जो है डीएनए की द्विकुंडली यानी कि द्वि हेलिक्स मॉडल जो है प्रस्तुत किया था। बी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में कौन विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आंवला। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है? तो एस्कॉर्बिक एसिड। एस्कॉर्बिक एसिड जो है विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है और इसका सबसे उत्तम स्रोत जो है यहाँ आंवला हो जाएगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके अलावा जो है अन्य खट्टे फल भी विटामिन सी के स्रोत होते हैं, जैसे कि आपका नींबू हो जाएगा, संतरा हो जाएगा, मौसमी, ये सभी भी विटामिन सी के मुख्य स्रोत होते हैं। अगला क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से किस जंतु में खुर नहीं पाए जाते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी गीदड़। गीदड़ को छोड़कर जो है शेष सभी में खुर पाए जाते हैं। गीदड़ यह कुत्ते के परिवार की एक प्रजाति है। सामान्य गीदड़ों का वैज्ञानिक नाम जो होता है वह कैनिस, कैनिस आरियस होता है। सामान्य गीदड़ का वैज्ञानिक नाम जो होता है वह कैनिस आरियस होता है और गीदड़ों के पैर नाखून युक्त गद्दीदार होते हैं। तो बी ऑप्शन जो है यहाँ सही हो जाएगा। बाकी हिरन, जेब्रा और घोड़ा इन सभी में जो है खुर पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपका, फलों के मीठे स्वाद का कारण क्या है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी फ्रक्टोज। फ्रक्टोज को फल शर्करा भी कहा जाता है। इस प्रकार शर्करा मुख्यतः फलों में ही पाई जाती है और फ्रक्टोज एक मोनोसैकेराइड है। याद रखिएगा, पूछा भी जाता है फ्रक्टोज क्या है, तो ऑप्शन दिया रहेगा आपका मोनोसैकेराइड। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो आप देख सकते हैं एक तरफ हार्मोन आपका लिखा हुआ है, दूसरी तरफ कार्य, तो कौन सा सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं डी ऑप्शन लिखा हुआ है गैस्ट्रिन रक्तचाप का नियमन, ये आपका जो है सुमेलित नहीं है। गैस्ट्रिन एक पेप्टाइड हार्मोन है, क्या है? तो यह पेप्टाइड हार्मोन है जो कि आमाशय की कोशिकाओं द्वारा गैस्ट्रिक अम्ल के स्रावण को जो है उद्दीप्त करता है। तो डी ऑप्शन आपका यहाँ सुमेलित नहीं है। बाकी आप देख सकते हैं इंसुलिन हार्मोन यह रक्त शर्करा का नियंत्रण करता है, मेलाटोनिन हार्मोन यह निद्रा का नियंत्रण करता है और ऑक्सीटोसिन नामक हार्मोन जो है स्तन ग्रंथि से दुग्ध का निस्सारण करता है।
अगला क्वेश्चन अब देखते हैं, नीचे दो कथन दिया गया है आपका। अभी कथन ये है, मानव शरीर सेलुलोज के पाचन में असक्षम है। का कथन है आपका कि मानव शरीर में स्टार्च अपघटक एंजाइम डायस्टेस विद्यमान रहता है। तो नीचे दिए गए कोट से आपको बताना है कौन सा विकल्प सही होगा यहाँ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा यहाँ बी विकल्प सही होगा। ए तथा आर दोनों सही है, किंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। मनुष्य के पाचन तंत्र में सेलुलोज को पचाने वाले एंजाइम नहीं पाए जाते हैं, परंतु स्टार्च अपघटक एंजाइम जैसे कि डाइस्टेस जो कि स्टार्च को माल्टोज में तोड़ता है और मनुष्य की लार में पाया जाता है। अतः दोनों कथन यहाँ आपका सही हो जाएगा, परंतु डाइस्टेस की वजह से सेलुलोज का पाचन नहीं होगा, यह तर्कसंगत नहीं है। अतः दूसरा कथन जो है यहाँ आपका गलत हो जाएगा। तो बी विकल्प यहाँ सही होगा, ए तथा आर दोनों सही है, किंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। अगला क्वेश्चन आपका, सुई चुभाने पर निम्नलिखित अंगों में से कौन सा दर्द महसूस नहीं करेगा? तो यह है आपका मस्तिष्क। बी विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। सुई चुभाने पर मस्तिष्क दर्द महसूस नहीं करेगा, मस्तिष्क में दर्द ग्राहिकाओं का अभाव पाया जाता है। तो बी विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न आपका, आयोडीन की कमी से होता है, तो आप सबको पता है घेघा रोग होता है आयोडीन की कमी से। सी विकल्प सही हो जाएगा। और थायराइड हार्मोन के उत्पादन के लिए आयोडीन नामक तत्व जो है आवश्यक होता है आपका। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बनिक अम्ल अंगूर, इमली तथा केला में प्रचुर मात्रा में विद्यमान रहता है? तो यह है आपका टार्टेरिक अम्ल। डी विकल्प जो है सही हो जाएगा। अंगूर, इमली तथा केला में प्रचुर मात्रा में टार्टेरिक अम्ल पाया जाता है। यह अम्लता नियामक और खाद्य पदार्थों में एंटीऑक्सीडेंट के रूप में उपयोग किया जाता है टार्टेरिक अम्ल। आगे बढ़ते हैं हम, निम्नलिखित में से किसका मस्तिष्क उसके शरीर के अनुपात में सबसे बड़ा है? तो यह है आपका चींटी। ए विकल्प जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पित्ताशय में उपस्थित पत्थर निम्नलिखित में से किसका पाचन प्रभावित करता है? तो यह है आपका वसा का। बी विकल्प जो है सही हो जाएगा। पित्ताशय यकृत में उत्पन्न पित्त का भंडारण करता है और पित्ताशय के अंदर पित्त अवयवों के संघनन से बना हुआ रवाकृत जमाव ही पित्त की पथरी है और पित्त की पथरी वसायुक्त भोजन के पाचन में समस्या उत्पन्न कर सकती है। तो बी विकल्प यहाँ आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा आनुवांशिक रोग नहीं है? तो यहाँ रतौंधी जो दिया गया है ये आनुवांशिक रोग नहीं है, बाकी रंजकहीनता, हीमोफीलिया और वर्णांधता ये सभी क्या हैं तो आनुवांशिक रोग हैं। अगला क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है?
तो यहाँ आप देख सकते हैं सी विकल्प जो है विटामिन डी दिया गया है वंध्यता रोधी कारक, ये आपका जो है सही सुमेलित नहीं है। विटामिन ई जो है होता है बंध्या बंध्यता रोधी कारक, कौन सा विटामिन होता है? तो विटामिन ई होता है। तो डी ऑप्शन सॉरी सी विकल्प जो है सही यहाँ नहीं है, विटामिन डी दिया गया आपका बंध्यता रोधी कारक, ये आपका गलत है। बाकी जो है विटामिन बी ट्वेल्व से प्रति अरक्तता कारक सही है, विटामिन बी सी प्रति स्कर्वी कारक, विटामिन के जो है यह प्रति रक्तस्रावी कारक, ये सभी सही है, सी विकल्प यहाँ सही नहीं है। अगला क्वेश्चन आपका सूची वन को सूची टू के साथ मिलान करना है और कोड के माध्यम से बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं एक तरफ आपका उत्पाद दिया गया है, दूसरी तरफ स्रोत दिया गया है, आपको मिलान करना है। तो अफीम किससे प्राप्त होता है? तो यह फल से प्राप्त होता है, ए का हो जाएगा आपका तीसरा। और हींग जो है यह जड़ से प्राप्त होता है, हींग कहाँ से प्राप्त होता है? जड़ से प्राप्त होता है, तो बी का हो जाएगा दूसरा। ये क्वेश्चन जो है आपका आर ओ आर में पूछा भी गया था, हींग कहाँ से प्राप्त किया जाता है? तो जड़ों से। उसके बाद जो है रबर, ये आपका तना से प्राप्त किया जाता है। रबर के कहाँ से प्राप्त किया जाता है? तो तने से प्राप्त किया जाता है। सी का चौथा हो जाएगा। कुनैन जो है यह आपका छाल से प्राप्त किया जाता है, तो डी का हो जाएगा पहला। तीन दो चार एक जिस ऑप्शन में होगा वैसे ही हो जाएगा। तीन दो चार एक आप देख सकते हैं विकल्प बी जो है यहाँ सही है। अगला क्वेश्चन है सूची वन को सूची टू के साथ मिलान करना है और कोड के माध्यम से बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। तो चलिए जो है देखते हैं। तो विटीकल्चर का संबंध हो जाएगा आपका अंगूर की खेती से। विटीकल्चर का संबंध किससे? अंगूर की खेती हो जाएगा। ये का हो जाएगा चौथा। और वेजी कल्चर का संबंध हो जाएगा वृक्षों की खेती से। वेजी कल्चर का संबंध वृक्षों की कृषि से हो जाएगा, बी का हो जाएगा तीसरा। उसके बाद पीसी कल्चर का संबंध हो जाएगा मछली पालन से। पीसी कल्चर मछली पालन, सी का दूसरा। ओलेरी कल्चर का संबंध हो जाएगा आपका सब्जी की खेती से, तो डी का हो जाएगा पहला। चार तीन दो एक जो आपका यहाँ देख सकते हैं विकल्प बी जो है सही है, चार तीन दो एक। अगला क्वेश्चन आप देखते हैं, हीमोग्लोबिन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया गया है यह रक्त में ऑक्सीजन का संचार करता है, तो बिल्कुल सही है, हीमोग्लोबिन जो है रक्त में ऑक्सीजन का संचार करता है। दूसरा दिया गया है आपका कि यह लौह युक्त यौगिक है, तो हीमोग्लोबिन क्या है? तो यह लौह युक्त यौगिक है, इसमें लौह पाया जाता है, सही है आपका। तीसरा दिया गया है यह कुछ रोगों के प्रति प्रतिरक्षा प्रदान करता है, तो हीमोग्लोबिन जो है रोगों के प्रति प्रतिरक्षा प्रदान नहीं करता है, यह आपका जो है सही नहीं है। चौथा दिया गया कि यह रक्त को लाल रंग प्रदान करता है, तो हीमोग्लोबिन जो है रक्त को लाल रंग प्रदान करता है, ये आपका सही है। तो इनमें से सही कथन आपको बताना है, तो एक दो और चार जो है सही है, तीसरा गलत है, तो डी विकल्प जो है यहाँ सही हो जाएगा, एक दो चार वह आपका सही है। हीमोग्लोबिन यह रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन करता है, इसमें हीमस लौहांश पाया जाता है, हीमस नामक जो है लौहांश पाया जाता है जो इसे लाल रंग प्रदान करता है, और रोगों के प्रति प्रतिरक्षा प्रदान करने का कार्य जो करता है वह डब्ल्यू बी सी करता है, यानी कि व्हाइट ब्लड क्रपसेल।
श्वेत रक्त कणिकाएँ जो है करती हैं प्रतिरक्षा का काम। अगला जो हो जाएगा आपका विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यहाँ से होगा गेहूँ अंकुर का तेल। विटामिन ई का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? तो वह है गेहूँ अंकुर का तेल। आगे बढ़ते हैं अब, कैफीन क्षारभ उपस्थित रहता है, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी चाय और कॉफ़ी दोनों में। कैफीन नामक क्षारक जो है चाय और कॉफ़ी दोनों में उपस्थित रहता है। अगला क्वेश्चन है आपका, मानव सदृश लघुत्तम कपि कौन सा है? तो यह है आपका ऑप्शन ए से हो जाएगा गिबन। मानव सदृश लघुत्तम कपि जो है वह गिबन है, ये विकल्प सही हो जाएगा। दोस्तों अनअकैडमी जो है UPPSC R O A R O mains के लिए एक practice set बैच लॉन्च कर रहा है, जो कि 22 दिसंबर 2020 को आपका R O A R O mains लगा हुआ है। यह बैच आपको अपना सर्वश्रेष्ठ देने में जो है मदद करेगा। इसमें आपको अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर्स जो द्वारा जो है मॉक टेस्ट और डाउट सेशन के साथ लाइव मार्गदर्शन प्रदान किए जाएंगे। यह बैच आपका 12 अक्टूबर 2020 से शुरू हो रहा है। तो जो लोग जो है मेंस की तैयारी करना चाहते हैं, इससे जुड़कर जो है आप मेंस की तैयारी कर सकते हैं। इससे जो है संबंधित डिटेल आपको जो है आपको लास्ट में बता दिए जाएंगे। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दिया गया है, वहाँ से जो है जाकर आप डिटेल जो है चेक कर सकते हैं। और यदि आप इस बैच जो है जुड़ना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन जो है में लिंक भी जो है दे दिया गया है। और यदि आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आप Examlearner, Examlearner जो है रेफरल कोड यूज कीजिएगा, जिसमें जो है आपको 10% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो यदि आप सब्सक्रिप्शन लीजिएगा तो Examlearner कोड ये यूज जरूर कीजिएगा, आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। बाकी जो है लास्ट में आपको बैच से संबंधित सभी जो है जानकारी दे दी जाएंगी। अगला प्रश्न अब देखते हैं कि मलेरिया रोग की प्रभावी औषधि कुनैन का निष्कर्षण किया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी से होगा सिनकोना की छाल से। कुनैन यह मलेरिया के उपचार के लिए एक प्रमुख औषधि है जिसे सिनकोना नामक पौधे की छाल से प्राप्त किया जाता है। यह पौधा एक आवृत बीजी पादप है। तो बी विकल्प यहाँ सही हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन है, जीन के भीतर अनुक्रम आधार परिवर्तन कहलाता है। तो यह आपका उत्परिवर्तन कहलाता है, सी विकल्प से हो जाएगा। उत्परिवर्तन सभी जीवों के वंशागत परिवर्तन है, यह स्वतः या अप्राकृतिक रूप से प्रेरित किए जा सकते हैं। और उत्परिवर्तन किसी जीन के अंदर अनुक्रम आधार परिवर्तन के फलस्वरूप आपका होता है। तो सी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। अगला प्रश्न अब देखते हैं, निम्नलिखित में से किस युग्म में सही सुमेल नहीं है। तो आपको इसमें कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं सी ऑप्शन विटामिन ए दिया गया है आपका वर्णांधता।
तो जो है वर्णांधता जो है यानी कि कलर ब्लाइंडनेस एक यक्स लिंग संलग्न वंशागत रोग है तथा इसे लाल हरा अंधापन या फिर डेल्टोनिज्म भी कहा जाता है। वर्णांधता विटामिन ए की कमी से नहीं होता है, तो ये जो है आपका सुमेलित नहीं है। विटामिन ए की कमी से जो है क्या होता है, तो रतौंधी होता है। आप सबको पता है विटामिन ए की कमी से वर्णांधता नहीं रतौंधी होता है, तो सी विकल्प आपका सुमेलित नहीं है। बाकी विटामिन बी वन यानी कि थायमिन से बेरी बेरी होता है, एस्कॉर्बिक अम्ल यानी कि विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है, विटामिन के की कमी से जो है रक्त का थक्का नहीं जमता है। बाकी सभी सुमेलित है, सी ऑप्शन सुमेलित नहीं है। अगला क्वेश्चन है आपका, ल्यूकेमिया एक प्रकार का कैंसर है जिसमें असाधारण बढ़ोतरी होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, श्वेत रक्त कोशिकाओं की संख्या में इसमें असाधारण बढ़ोतरी होती है ल्यूकेमिया में। ल्यूकेमिया एक प्रकार का रक्त कैंसर है जिसमें रुधिर में श्वेत रक्त कणिकाओं की संख्या आवश्यकता से अधिक वह बढ़ जाती है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं कि जो मनुष्य यह नहीं समझ पाता है कि कब उसे भोजन करना रोक देना चाहिए वह पीड़ित है किससे? तो वह बुलिमिया से पीड़ित है। आपका ये विकल्प जो है यहाँ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, मानव रक्ताधान के लिए कौन सा रक्त समूह सार्वत्रिक दाता यानी कि यूनिवर्सल डोनर होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ओ समूह जो है बी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। रक्त वर्ग ओ यह सार्वत्रिक दाता यानी कि यूनिवर्सल डोनर होता है क्योंकि इसमें कोई प्रतिजन यानी कि एंटीजन नहीं होता है, अतः इसका रुधिर वर्ग सभी वर्ग के व्यक्तियों को चढ़ाया जा सकता है। तो बी विकल्प जो है यहाँ सही होगा। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन जल को जीवाणु मुक्त करने हेतु प्रयुक्त होता है? तो यह है आपका यहाँ डी विकल्प से हो जाएगा, उपयुक्त सभी हो जाएगा। ओजोन भी होता है, क्लोरीन डाइऑक्साइड और क्लोरेमीन भी हो जाए। तो जल को जो है कई विधियों से जीवाणु रहित किया जाता है, जैसे कि आपका पहला जो है वह ताप तथा अन्य भौतिक कारणों द्वारा, दूसरा पराबैंगनी किरणों तथा रेडियोधर्मी आयन के द्वारा, तीसरा जो है रसायनों द्वारा ऑक्सीकरण करके जैसे कि ओजोन, आयोडीन एवं क्लोरीन के यौगिकों द्वारा क्लोरेमीन यानी कि N H two C L तथा chlorine dioxide C L O two भी जल को जीवाणु मुक्त करने में प्रयुक्त होते हैं। तो डी विकल्प यहाँ सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मस्तिष्क जिम्मेदार है किसके लिए? तो यहाँ जो सही हो जाएगा डी विकल्प सही होगा, उपयुक्त तीनों के लिए। मस्तिष्क जो है सोचने के लिए भी जिम्मेदार है, हृदय गति नियंत्रण के लिए भी जिम्मेदार है और शरीर के संतुलन के लिए भी जिम्मेदार है। तो डी विकल्प सही हो जाएगा, उपयुक्त तीनों के लिए। अगला प्रश्न है आपका, मिर्च की तीक्ष्णता का कारण क्या है? यानी कि मिर्च के तीखेपन का कारण क्या होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कैप्सेइसिन की उपस्थिति। मिर्च का तीक्ष्ण या तीखा स्वाद एक क्रिस्टलीय पदार्थ कैप्सेइसिन के कारण होता है। तो बी विकल्प यहाँ सही होगा। आगे बढ़ते हैं अब, एथेनॉल के व्यावसायिक उत्पादन में कौन सा खमीर प्रयोग में लाया जाता है?
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सही होगा, सैक्रोमाइसिस सेरेविसी। बी विकल्प जो है सही होगा यहाँ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग रक्त कैंसर के उपचार में किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, फास्फोरस 32। तो सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ। रेडियो फास्फोरस का उपयोग ल्यूकेमिया, जो कि एक प्रकार का रक्त कैंसर होता है, के इलाज में किया जाता है। सी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन आपका, निम्न प्रजातियों में से कौन सी दांत वाली व्हेलों में विशालतम है? तो यह है आपका स्पर्म व्हेल। सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। स्पर्म व्हेल विशालतम दांत वाली व्हेल है। यह पूर्ण वयस्क नर स्पर्म व्हेल 50 से लेके 55 फीट लंबी होती हैं और इनका वजन जो होता है 35 से लेके 45 टन इनका वजन होता है। तो यहाँ जो है सी विकल्प सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जब डॉक्टर किसी को कहता है कि उसे टेट्राप्लेजिया हो गया है तो उसका आशय होता है कि उसे पक्षाघात हो गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, दोनों हाथों एवं दोनों पैरों का। टेट्राप्लेजिया से तात्पर्य दोनों हाथों एवं दोनों पैरों के पक्षाघात से है। इसे क्वाड्रिप्लेजिया भी कहा जाता है और पैराप्लेजिया एक ऐसी अवस्था है जिसमें चोट या बीमारी के कारण शरीर के निचले हिस्से यानी कि दोनों पैरों में पक्षाघात हो जाता है आपका। तो डी ऑप्शन जो है यहाँ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बासमती चावल के दाने पकाने पर लंबे हो जाते हैं क्योंकि उसमें बाहुल्य है किसका? तो जो है एमाइलेज का बाहुल्य होता है। बी विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। चावल में दो प्रकार के स्टार्च पाए जाते हैं, एक तो आपका पहला होता है एमाइलेज, उसके बाद जो है दूसरा होता है एमाइलोपेक्टिन। सामान्यतः चावल की जो है लंबे दाने वाली किस्मों जैसे कि आपका बासमती में एमाइलेज अधिक मात्रा में पाया जाता है और मध्यम तथा छोटे दाने वाली चावल की किस्मों में एमाइलोपेक्टिन अधिक मात्रा में पाया जाता है। तो यहाँ आपका बी विकल्प सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका, शरीर के अंदर लौह की कमी से उत्पन्न होने वाला रोग कौन सा है? तो यह है आपका रक्तहीनता। सी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। शरीर में लोहे यानी कि आयरन की कमी से रक्तहीनता, जिसको एनीमिया भी कहा जाता है, क्या कहा जाता है? एनीमिया भी कहा जाता है। तो यहाँ सी विकल्प जो है सही हो जाएगा, एनीमिया की बीमारी होती है। अगला क्वेश्चन आपका, मानव गुर्दे में पथरी निम्न में से किसकी वजह से बनती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पथरी कैल्शियम ऑक्सलेट की वजह से बनती है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा, या कैल्शियम ऑक्सलेट की बनी होती है। कैल्शियम ऑक्सलेट, ऑक्सलेट एक रासायनिक तत्व है जिसका रासायनिक सूत्र जो होता है C A C two O four होता है, या फिर जो है सी ए सी डबल ओ उसके बाद जो है टू होता है। यह मानव गुर्दे में पथरी का मुख्य घटक है कैल्शियम ऑक्सलेट।
आगे बढ़ते हैं अब, यदि कोई मानवीय रोग विश्व के बृहद क्षेत्र में फैलता है तो उसे क्या कहते हैं? तो वह पेंडेमिक कहलाता है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। जब कोई रोग किसी विशेष क्षेत्र या जनसंख्या में अस्थायी रूप से विद्यमान रहता है तो ऐसी स्थिति एंडेमिक कहलाती है। जब कोई संक्रामक रोग किसी निश्चित जनसंख्या में बड़ी संख्या में लोगों में कम समय में तेजी से फैलता है तो ऐसी स्थिति को एपिडेमिक कहा जाता है और एपिडेमिक स्थिति का विश्व के बृहद क्षेत्र में विस्तार को ही पेंडेमिक कहा जाता है। तो यहाँ आपसे पूछा गया कि यदि कोई मानवीय रोग विश्व के बृहद क्षेत्र में फैलता है तो वह क्या कहलाएगा? तो वह पेंडेमिक कहलाएगा आपका। ये ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन आपका, निम्न में से कौन सा जल जनित रोग है? तो हैजा जो है ये जल जनित जल जनित रोग है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। यह एक संक्रामक रोग है। अगला क्वेश्चन आपका, जेनेटिक इंजीनियरिंग में निम्न में से किसका प्रयोग होता है? तो प्लाज्मिड का प्रयोग किया जाता है, बी विकल्प सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है अब, निम्न में से कौन सा तना है? तो इसका भी सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, अदरक क्या है? तो एक तना है यह। जैसे कि आपका गन्ना हो जाएगा, आलू एवं अदरक, ये सभी किसका रूपांतरण है? तो ये सभी तने के रूपांतरण हैं। बी ऑप्शन सही होगा यहाँ। अगला प्रश्न आपका, किसी व्यक्ति का रक्तचाप 140 एम एम एच जी है तो इस उल्लेख में एच जी से तात्पर्य क्या होता है? तो एच जी से तात्पर्य मरकरी से होता है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। मनुष्य का औसत रक्तचाप जो होता है वह एक सौ बस, एक सौ बीस बटे जो है अस्सी होता है। जब कोई डॉक्टर हमारा रक्तचाप नापता है तो वह वायुमंडलीय दाब के सापेक्ष होता है। यदि किसी व्यक्ति का रक्तचाप 140 एम एम एच जी है तो इसमें एच जी से तात्पर्य जो होता है वह रासायनिक तत्व मरकरी से होता है, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। मरकरी या पारा, ऑप्शन में पारा दिया रहा है तो भी जो है आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका, कुनैन सिनकोना पादप के किस भाग में प्राकृतिक रूप से पाई जाती है? तो यह आपका छाल से पाया जाता है, डी विकल्प सही हो जाएगा। कुनैन आपको पता है यह मलेरिया के उपचार के लिए एक प्रमुख औषधि है जिसे सिनकोना नामक पौधे की छाल से प्राप्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन आपका लौंग है, तो लौंग एक जो है सूखा फल है, डी विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका, निम्न में से कौन सा पादप हार्मोन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, साइटोकाइनिन। सामान्यतः पादप हार्मोन के जो है पांच प्रमुख वर्ग होते हैं, कौन कौन से देख लेते हैं। पहला जो होता है आपका ए बी सी सी अम्ल होता है, ए बी सी सी अम्ल पहला हो जाएगा। उसके बाद जो है दूसरा होता है वह आपका ऑक्सीन होता है, क्या होता है? दूसरा ऑक्सीन हो जाएगा। उसके बाद तीसरा जो है वह आपका साइटोकाइनिन होगा। तीसरा क्या होगा? तो साइटोकाइनिन, जो कि आपका ऑप्शन में दिया गया है। उसके बाद चौथा है आपका एथिलीन। चौथा क्या होता है? तो चौथा एथिलीन हो जाएगा आपका, और लास्ट यानी कि पांचवा जो है वो आपका जिब्रेलिन है। क्या है? जिब्रेलिन। तो ये जो है पांच प्रकार के जो है पादप प्रमुख पादपों के जो है पांच प्रमुख वर्ग होते हैं। कौन कौन सा? तो पहला आपका ए बी सी सी अम्ल हो जाएगा, उसके बाद दूसरा हो जाएगा ऑक्सीन अम्ल, साइटोकाइनिन हो जाएगा तीसरा, चौथा हो जाएगा आपका एथिलीन और पांचवा जो हो जाएगा जिब्रेलिन। तो ऑप्शन में यहाँ पूछा गया आपसे प्रश्न में कि कौन सा पादप हार्मोन है, तो ऑप्शन में साइटोकाइनिन है, तो साइटोकाइनिन एक पादप हार्मोन है, डी विकल्प सही हो जाएगा। यहाँ नाम जो है आपको पांचों का याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, पेड़ पौधों में जाइलम मुख्यतः जिम्मेदार है किसके लिए? तो आप सबको पता होगा जाइलम जो है यह जल वहन के लिए उत्तरदायी होता है। जाइलम किसके लिए उत्तरदायी होता है? तो जल वहन के लिए। यदि पूछा जाए आहार वहन के लिए कौन सा उत्तरदायी होता है तो वह होता है आपका फ्लोएम। दोनों ही जो है पूछा जाता है, याद रखना आपको। फ्लोएम जो होता है वह आहार वहन के लिए उत्तरदायी होता है और जाइलम जो है यह जल वहन के लिए उत्तरदायी होता है, जाइलम टिश्यू। अगला क्वेश्चन आपका, मानव शरीर का तापक्रम, तो यहाँ जो है आपका सी ऑप्शन से हो जाएगा, न ही जाड़ों में घटता है और न ही गर्मियों में बढ़ता है। मानव शरीर का तापक्रम साधारणतया जो होता है वह 98.6 डिग्री फारेनहाइट होता है। अगला क्वेश्चन आपका, फेरोमोन्स सामान्यतः उत्पन्न किया जाता है, तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सही हो जाएगा यहाँ, कीटों द्वारा। फेरोमोन्स वह रसायन है जो कि कीटों द्वारा उत्सर्जित किए जाते हैं। यह विपरीत लिंगी कीटों को आकर्षित करने तथा स्वभाव को निर्धारित करने का कार्य करता है आपका। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सही होगा, ऑक्सीजन का परिवहन करना। इसके पहले भी जो है क्वेश्चन पूछा गया है कि मानव शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है, तो ऑक्सीजन का परिवहन करना, ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। लाल रुधिराणुओं में हीमोग्लोबिन नामक प्रोटीन पाया जाता है और हीमोग्लोबिन यह आपका ऑक्सीजन का परिवहन करता है। अगला क्वेश्चन है आपका, प्याजों के छिलके उतारने पर आंसू आते हैं क्योंकि प्याज निष्कासित करते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सल्फेनिक अम्ल। प्याज काटने पर जो है सिंथेज नामक एंजाइम निष्कासित होता है और सिंथेज एंजाइम प्याज में उपस्थित सल्फा ऑक्साइड, जिसको एमिनो अम्ल कहा जाता है, को सल्फेनिक अम्ल में परिवर्तित कर देता है। तो बी विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका सूची वन को सूची टू के साथ मिलान करना है और कूट के माध्यम से बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। तो चलिए जो है देखते हैं, विटामिन सी हो जाएगा आपका स्कर्वी, विटामिन सी हो जाएगा स्कर्वी, ए का चौथा। फोलिक अम्ल का संबंध हो जाएगा आपका रक्त अल्पता से, रक्त अल्पता से हो जाएगा, बी का तीसरा हो जाएगा। विटामिन ए का संबंध हो जाएगा रतौंधी से, और सी का पहला, और डी दिया गया vitamin B one, B one का संबंध हो जाएगा आपका बेरी बेरी से, तो डी का हो जाएगा दूसरा। चार तीन एक दो, तो यहाँ आप देख सकते हैं विकल्प ए जो है सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा पौष्टिक तत्व अस्थि एवं दांतों के निर्माण एवं मजबूती के लिए आवश्यक नहीं है?
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सही हो जाएगा, आयोडीन। कैल्शियम, उसके बाद जो है आपका फास्फोरस और फ्लोरीन, ये अस्थि एवं दंत निर्माण में सहायक है। इनकी कमी से अस्थि एवं दंत संबंधी बीमारियां हो जाती हैं, जबकि आयोडीन यह थायराइड ग्रंथि के नियंत्रण में उपयोगी होता है। तो डी विकल्प जो है यहाँ आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन आपका, कोलेकैल्सीफेरॉल रासायनिक यौगिक का सामान्य नाम क्या है? तो इसका सामान्य नाम है आपका विटामिन डी। बी विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। कोलेकैल्सीफेरॉल रासायनिक यौगिक का सामान्य नाम जो है विटामिन डी है और विटामिन डी को हार्मोन भी माना जाता है। प्रश्न भी पूछा जाता है कौन से विटामिन को जो है हार्मोन की संज्ञा भी दी जाती है, तो वह आपका विटामिन डी है। अगला क्वेश्चन आपका, स्लीप एनीमिया एक भयंकर निद्रा दोष है जिसमें लोग, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, निद्रा में बार बार थोड़ी थोड़ी देर के लिए श्वास बाधित होता रहता है। तो सी विकल्प जो है यहाँ सही हो जाएगा। स्लीप एपनिया एक निद्रा संबंधी विकार है जिसमें नींद में श्वसन प्रवाह बार बार जो है थोड़ी थोड़ी देर के लिए बाधित होता रहता है। तो सी विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका, अस्पताल के निम्नलिखित में से किस विभाग में कैथ लैब होगी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कार्डियोलॉजी विभाग में कैथ लैब होता है। अगला क्वेश्चन आपका, सेरेब्रल पाल्सी एक मस्तिष्क संबंधी विकार है जो सामान्यतः पाया जाता है, तो यह छोटे बच्चों में पाया जाता है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका, कुछ समुद्री जंतु एवं कीट अंधेरे में अपने शरीर में प्रकाश उत्पन्न करते हैं, इस परिघटना को कहते हैं, तो यह है आपका बायोल्यूमिनेसेंस कहलाता है। बी विकल्प जो है सही हो जाएगा। समुद्री प्रकृति में बहुत से जीव एवं कीट स्वयं प्रकाश उत्पन्न करते हैं और प्राणियों द्वारा स्वयं प्रकाश उत्पन्न करने की इस क्षमता को जीव दीप्ति कहते हैं। और इन जीवों के शरीर में फोटोफोर नामक अंग में एंजाइमों एवं एक प्रकाश उत्पादक तत्व के मध्य जैव रासायनिक अभिक्रिया द्वारा यह प्रकाश उत्पन्न होता है और जीवों द्वारा उत्पन्न यह प्रकाश ऊष्मा रहित होता है। आपका बी विकल्प जो है सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका, कोरोनरी धमनी बाईपास सर्जरी में जो रक्त वाहिका ग्राफ्ट हेतु प्रयोग में लाई जाती है वह होती है, तो यहाँ जो सही होगा आपका डी विकल्प सही हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं होगा। जब कोई धमनी अवरुद्ध हो जाती है तो शल्य क्रिया द्वारा शरीर के किसी अन्य भाग से नस निकालकर उसे हृदय की धमनी में अवरुद्ध हुए स्थान के समानांतर जोड़कर हृदय में निर्बाध रक्त प्रवाह हेतु वैकल्पिक रक्तपथ यानी कि बाईपास बना देते हैं। इसी शल्य क्रिया तकनीक को बाईपास सर्जरी कहा जाता है। प्रायः छाती के अंदर से मेमरी धमनी या हाथ से जो है रेडियल धमनी या पैर से जो है सेफनस वेन निकालकर हृदय की धमनी से जोड़ी जाती है। तो यहाँ जो है डी ऑप्शन से हो जाएगा, जो है इनमें से कोई नहीं।
अगला क्वेश्चन आपका सूची वन को सूची टू के साथ जो है मिलान करना है और कूट के माध्यम से बताना है कि कौन सा विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। तो चलिए देखते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व का संबंध हो जाएगा कोबाल्ट से, विटामिन बी ट्वेल्व कोबाल्ट हो जाएगा। ए का दूसरा हीमोग्लोबिन हो जाएगा आपका लोहा, तो बी का हो जाएगा आपका चौथा। उसके बाद जो है सी है क्लोरोफिल, क्लोरोफिल हो जाएगा मैग्नीशियम, उसके बाद पीतल हो जाएगा तांबा, तो सी का हो जाएगा पहला और डी का हो जाएगा तीसरा। दो चार एक तीन जिस ऑप्शन में होगा वैसे हो जाएगा। दो चार एक तीन आप देख सकते हैं विकल्प ए जो है यहाँ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित रोगों में कौन टाइगर मच्छरों द्वारा संचालित नहीं होता है? तो यह है आपका जापानी एंसेफ्लाइटिस। एंडीज एल्बोपिक्टस, जिसे टाइगर मच्छर के नाम से भी जाना जाता है, यह पीत ज्वर, डेंगू ज्वर, चिकनगुनिया तथा सेंट लुई एंसेफ्लाइटिस जैसे रोगों के कारक विषाणु का वाहक होता है। जापानी एंसेफ्लाइटिस रोग का कारक जो है फ्लेविविराइडी कुल का विषाणु होता है और इस विषाणु के वाहक सिर्फ क्यूलेक्स प्रजाति के मच्छर होते हैं, मुख्यतः क्यूलेक्स टिट्रीनियोरिंकस होते हैं आपका। तो डी ऑप्शन जो है यहाँ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका, बच्चों में प्रोटीन की न्यूनता के कारण जो रोग उत्पन्न होता है वह है, तो यह है आपका मैरास्मस रोग। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। बच्चों में प्रोटीन की अल्पता यानी कि कमी के कारण मैरास्मस रोग हो जाता है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, सूर्य के प्रकाश के अदृश्य भाग से प्रका, प्रकाश संश्लेषण किया जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जो है सही हो जाएगा, कुछ बैक्टीरिया द्वारा। गहरे समुद्र में सतह से 400 से लेके 400 से लेके 8000 फीट तक की गहराई में पाए जाने वाले जीवाणु जैसे कि आपका ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया आदि और रक्त विकिरण के द्वारा प्रयोग द्वारा जो है प्रकाश संश्लेषण कर ऊर्जा उत्पन्न करते हैं। तो यहाँ सी ऑप्शन सही हो जाएगा, कुछ बैक्टीरिया के द्वारा। अगला क्वेश्चन आपका, प्रोटीन की प्रचुरता वाले खाद्य पदार्थों में उपस्थित अमीनो अम्ल टायरोसिन के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन एक सही नहीं है? तो यह आपका डी सही हो जाएगा, यह बुढ़ापे के लिए उत्तरदायी मुक्त मूलकों के विरुद्ध रक्षा कर सकता है। अगला क्वेश्चन है, डेंगू बुखार में मानव शरीर में निम्नलिखित में से किसकी कमी हो जाती है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, प्लेटलेट्स की। डेंगू बुखार से पीड़ित रोगी के रक्त में प्लेटलेट्स की संख्या कम हो जाती है। चूँकि प्लेटलेट्स जो है शरीर में रक्तस्राव रोकने में प्रमुख भूमिका निभाते हैं, अतः इनकी कमी से असामान्य रक्तस्राव हो सकता है। ये विकल्प सही हुआ यहाँ। अगला क्वेश्चन है, डीएनए के द्विहेलिक्स प्रारूप को पहली बार किसने प्रस्तावित किया था? तो आप देख सकते हैं ये भी क्वेश्चन जो है रिपीटेड है, तो ये ऑप्शन यहाँ से हो जाएगा वाटसन तथा क्रिक ने।
अगला प्रश्न आपका, पर्णहरित यानी कि क्लोरोफिल में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पाया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, क्लोरोफिल में मैग्नीशियम नामक तत्व पाया जाता है, सी विकल्प सही होगा। अगला क्वेश्चन है, फंक ने निम्नलिखित में से किसका आविष्कार किया था? तो फंक जो है विटामिन का आविष्कार किया था, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। पूरा नाम क्या था इसका? तो कैसिमिर फंक इसका पूरा नाम था। कैसिमिर फंक ने जो है 1911 या 12 ईस्वी में जो है विटामिन का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन आपका, दूध का धवल रंग निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कैसीन। दूध का सफ़ेद रंग कैसीन नामक जो है प्रोटीन की उपस्थिति के कारण होता है, डी विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अब है, सूची वन को सूची टू के साथ मिलान करना है और कूट के माध्यम से बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा यहाँ। तो चलिए देखते हैं यहाँ, प्लेग का संबंध जो है आपका हो जाएगा जीवाणु से। प्लेग का संबंध किससे होगा? जीवाणु से हो जाएगा। ए का चौथा हो जाएगा आपका। एड्स का संबंध हो जाएगा विषाणु से। एड्स किसके द्वारा होने वाला रोग है? तो विषाणुओं द्वारा। बी का तीसरा गंजापन, तो यह हो जाएगा कवक। सी का दूसरा, और मलेरिया जो है प्रोटोजोआ के द्वारा होता है, तो डी का हो जाएगा पहला। चार तीन दो एक इस ऑप्शन में होगा, वैसे ही हो जाएगा आपका चार तीन दो एक। आप देख सकते हैं विकल्प डी जो है यहाँ सही होगा। अगला क्वेश्चन आप देखते हैं कि एम आर आई निम्न में से क्या है? एम आर आई क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option C, magnetic resonance imaging. M R I का फुल फॉर्म क्या होता है? तो मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग होता है। एम आर आई यानी कि मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, यह मैग्नेटिक फील्ड और रेडियो तरंगों का इस्तेमाल कर एम आर आई मशीन शरीर के अंगों की विस्तृत जो है तस्वीर लेता है। अगला क्वेश्चन आपका, वर्ष 2011 को पशुओं में होने वाली किस बीमारी के लिए चिन्हित किया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जो है सही हो जाएगा यहाँ, रिंडर पेस्ट के लिए, बी विकल्प सही होगा। वर्ष 2011 में पशुओं में होने वाली रिंडर पेस्ट नामक बीमारी के लिए जो है चिन्हित किया गया था, तो बी ऑप्शन सही है यहाँ। तो दोस्तों जो है आप देख सकते हैं यहाँ Unacademy का सब्सक्रिप्शन जो है आपको कैसे लेना है। तो अपनी पसंद के जो आप देख सकते हैं सभी शिक्षकों के साथ आप मोबाइल में किसी भी समय किसी भी जगह से जो है आप पढ़ सकते हैं। यदि आप जो है लाइव किसी भी वीडियो को याद करते हैं तो आप अभी भी अभी भी जो है रिकॉर्ड रूम में वीडियो देख सकते हैं। और सभी कक्षाओं के बाद जो है आपको क्लास क्लास का नोट्स दिए जाते हैं और प्रत्येक चौथा व्याख्यान जो है वो आपका डाउट सेशन का होता है, जिसमें चल रहे विषयों से संबंधित आपके सभी शंकाओं को वो दूर किया जाएगा। और आप देख सकते हैं इसकी की फीचर्स क्या क्या हैं। पर डे के हिसाब से आपको सत्रह रुपये लाइव डाउट क्लियरिंग सेशन हो जाएगा आपका, उसमें regular subject wise and mock test होगा। उसके बाद learn from faculty of your choice, E M I payment option भी जो है आपको उपलब्ध है।
और कोर्स जो है आप देख सकते हैं कौन कौन से कोर्स अवेलेबल हैं। UPPCS new foundation batch आपका प्रत्येक जो है बुधवार को स्टार्ट होता है UPPCS के जो है टॉप एजुकेटर्स द्वारा। यूपीएसआई, बीईओ, आरओ, आरओ, लेखपाल संबंधित सभी कोर्स जो है अवेलेबल हैं यहाँ। टॉप एजुकेटर्स हैं आपके लिए जो है UPPSC और यूपी ट्रिपल एस सी के। और आप देख सकते हैं इसका डिस्क्रिप्शन सॉरी सब्सक्रिप्शन जो है एक मंथ का चौदह सौ रुपये पड़ेगा आपको, तीन मंथ का लेते हैं तो पैंतीस सौ रुपये, उसके बाद छः मंथ का है छप्पन सौ रुपये और बारह मंथ का लेते हैं तो आपको सात हज़ार रुपये पड़ेंगे। और यहाँ जो आप देख सकते हैं आपको दिया जा रहा है हैव ए रेफरल कोड। यदि आप रेफरल कोड यूज करते हैं तो आपको जो है डिस्काउंट भी मिलेगा। तो यदि आप Examlearner, Examlearner के नाम से जो है रेफरल कोड यूज करते हैं, आपको लिखना क्या है, Examlearner आपको लिखना है, उसके बाद आपको जो है टेन परसेंट का डिस्काउंट जो है मिल जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं। और आप जो है चौबीस मई महीने का जो है लेना चाहते हैं सब्सक्रिप्शन तो आपको चौरासी सौ रुपये पड़ेगा। तो जो भी जो है आपको सुविधा हो आप ले सकते हैं यहाँ से। और इसके लिए जो है आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप को जो है इंस्टॉल करना पड़ेगा, उसके बाद जो है आपको लॉगिन करना पड़ेगा। और एक चीज़ और जो है, कल से आपको जो है UPPCS का practice set जो है कराया जाएगा, तो याद रखिएगा कल से आपको UPPCS का practice set दिया जाएगा। तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और इसका पीडीएफ जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक आपको दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।